इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Mtxe 10 Tablet एक दवा है जिसका इस्तेमाल रूमेटाइड आर्थराइटिस के इलाज में किया जाता है, जहां यह जोड़ों के और नुकसान को रोकने में मदद करता है। इसका उपयोग सोरायसिस नामक त्वचा रोग के गंभीर रूपों के इलाज के लिए भी किया जाता है, जहां यह त्वचा में कोशिकाओं को मारकर काम करता है जो बहुत तेज़ी से बढ़ती हैं। Mtxe 10 Tablet अकेले या अन्य दवाओं के साथ संयोजन में उपयोग किया जा सकता है। आपको इसे ठीक वैसे ही लेना चाहिए जैसे आपके डॉक्टर ने सलाह दी है। इसका अधिक मात्रा में सेवन करने से गंभीर दुष्प्रभाव हो सकते हैं। आपको लाभ देखने या महसूस करने में कई सप्ताह या महीने लग सकते हैं, लेकिन जब तक आपका डॉक्टर आपको नहीं बताता तब तक इसे लेना बंद न करें। इस दवा को लेते समय आपको शराब पीने से बचना चाहिए क्योंकि इससे लीवर खराब होने का खतरा बढ़ सकता है। इस दवा के सबसे आम Side effects में मतली, उल्टी, भूख न लगना, पेट में दर्द, थकान और मुंह के छाले शामिल हैं। इनमें से कुछ को कम करने के लिए आपका डॉक्टर आपको फोलिक एसिड लेने की सलाह दे सकता है। अगर वे दूर नहीं जाते हैं या खराब हो जाते हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं। इन प्रभावों को रोकने या कम करने के तरीके हो सकते हैं। यह दवा संक्रमण से लड़ने की आपकी क्षमता को कम कर सकती है और आपके रक्त, यकृत या गुर्दे की समस्याओं को जन्म दे सकती है। आपका डॉक्टर इस दवा के साथ उपचार से पहले और उसके दौरान रक्त परीक्षण, एक्स-रे और शारीरिक परीक्षण जैसे कई परीक्षण कर सकता है। इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आप गर्भवती हैं, पेट, लीवर या किडनी से संबंधित समस्याएं हैं या संक्रमण के इलाज के लिए कोई दवा ले रही हैं। कई अन्य दवाएं इस दवा को प्रभावित या प्रभावित कर सकती हैं, इसलिए अपनी स्वास्थ्य टीम को उन सभी दवाओं के बारे में बताएं जिनका आप उपयोग कर रहे हैं। गर्भावस्था के दौरान या स्तनपान के दौरान इस दवा की सिफारिश नहीं की जाती है क्योंकि यह बच्चे को नुकसान पहुंचा सकती है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।